शत्रु का मुकाबला करते हुए वीरता के लिए वीर चक्र विंग कमांडर अब गूर्प कैप्टन वर्थमान अभिनंदन उडान पाइलट विंग कमांडर अभिनंदन 27 फरवरी 2019 को वायू सेना स्टेशन श्री नगर में ऑपरेशनल रेडिनेस प्लैटफॉर्म पर तैनाथ थे सुबह 9 बच कर 55 मिनिट पर उन्नत हतियारों से लैस पाकिस्तानी वायू सेना के लड़ापू वायू यानू को जिन में चौथी पीड़ी के उन्नत F-16 तथा JF-17 शामिल थे नियंत्रण रेखा की ओर बढ़ते हुए देखा गया लगबग 10 बजे आपको तुरंद शत्रू के वायू यानों को रोकने के लिए संदेश दिया गया आप व्यक्तिकत सुरक्षा की परवाह न करते हुए पूरी निर्भीकता के साथ आके पढ़े असाधारन हवाई सूज पूज और शत्रू की रणनीती की जानकारी होने का प्रदर्शन करते हुए आपने अपनी वायू यान वाहित एर इंटरसेप्ट रैडार से निल्ण उचाई के वायू क्षेत्र का निरिक्षन किया और पाया कि दुश्मन का वायू यान भारती लड़ाको इंटरसेप्टर वायू यान पर घात लगाकर हमला करने के ये निम्न उचाई पर उडान भर रहा है आपने खतरे के ग्रदी अन्य पायलट्चों को सचेत लिया भारती सेना के ठिकाने पर अस्त्रस गिरा रहे पाकिस्तानी वायू सेना के खिलाफ जवाबी रणनीती बनाई इसने शत्रू क आपके वायू यान पूरी तरह से तितर बितर हो गए और वापस हो गए आपने शत्रू के लड़ा को बंबर्शक वायू यानों का पीछा किया और मिसाइल से एक F-16 वायू यान को मार गिराया तथा पी इस घंघोर युद्ध में शत्रू की एक BVR मिसाइल आपके वायू प्यान से टकरा गई और आपको शत्रू की सीमा में उतरने के लिए बात दे होना पड़ा एक युद्ध बंदी के रूप में कैद होने के बावजूद आप पूरे सैयम बहादुरी और करिमा पूर्ण तरीके से शत्रू से पेश आए जब तक आपको एक मार्च 2019 को वापस स मौपा गया तब तक आपने असाधारन दृड़ता बनाई रखी इस कारे से सभी सशत्र बलों का और खासतोर पर भारतिये वायू सेना का मनोबल बढ़ा इस प्रकार विंग कमांडर वर्थमान अभीनंदन ने अपनी व्यक्तिकत सुरक्षा की परवाह न करते हुए अपने करतव्य के प्रती असाधारन समर्पन तथा शत्रू के सामने अदम में साहस और शौरे का प्रदर्शन किया ग्रूप कैप्टेन वर्थमान अभीनंदन कि उलते हुए आई प्रूप का लाड़ को आई दिस्मान अभीन अत्रूप कि उलते हुए अपनों वर्थमान अभीनंदन